Friends, आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ बहुत ही आसान तरीके के साथ सिर्फ पाँच मिनट में बनने वाली स्वादिष्ट fruit custard की रेसिपी, जिसे बच्चों से लेके बड़ों तक सभी को खाना बहुत पसंद आएगा। और ये fruit custard की रेसिपी मैंने यहाँ पे परफेक्ट मेज़रमेंट के साथ आपसे शेयर की है, ताकि आप भी ऐसा ही fruit custard घर पर आसानी से बना सको। Friends, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो इसे लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो हम फटाफट से fruit custard बनाना स्टार्ट करते हैं। fruit custard बनाने के लिए हम यहाँ पे एक हैवी बॉटम वाली या फिर नॉनस्टिक कढ़ाई लेंगे। उसमें एक लीटर हम फुल फैट वाला दूध लेंगे और इस दूध को हम मीडियम टू लो फ्लेम पर गर्म होने के लिए रख देंगे। अब एक बाउल के अंदर मैंने लिया है चार चम्मच custard powder का, उसमें मैं डाल रही हूँ वन फोर्थ कप दूध और इस custard powder को हमें लम्स फ्री अच्छे से दूध के अंदर मिक्स कर लेना है। यहाँ पे हमें दूध को या तो ठंडा लेना है या फिर रूम टेम्परेचर वाला लेना है। अगर आप यहाँ पे हल्का गर्म दूध लेंगे तो जो custard पाउडर है उसमें गुठलियाँ आ जाएगी। अब इस custard पाउडर को हम अच्छे से दूध में मिक्स करके उसकी इस तरह से पेस्ट बनाएंगे और हमने जो दूध गर्म करने रखा था उसमें हम डाल देंगे। यहाँ पे गैस की फ्लेम मीडियम और लो ही रखेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे एक कप चीनी। चीनी की मात्रा कम या ज़्यादा आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग कर सकते हो। अब इन सारी चीज़ों को हम कंटिन्यूसली हिलाते जाएंगे और चार से पाँच मिनट के लिए अच्छे से उबाल लेंगे। मिनिमम आपको यहाँ पे चार से पाँच मिनट के लिए इन सारी चीज़ों को अच्छे से उबालना है, ताकि जो custard पाउडर है, चीनी है, वो दूध के साथ अच्छे से कुक हो जाए, ताकि हमारा जो fruit custard बन के तैयार हो उसमें कच्चापन custard पाउडर का ना रहे। आप देख सकते हो एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी के साथ हमारा fruit custard अच्छे से उबल के तैयार हुआ गया है। तो हम गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसमें हम डालेंगे एक चम्मच इलायची पाउडर, एक चम्मच चॉप्ड की हुई बादाम, एक चम्मच चॉप्ड किए हुए काजू। यहाँ पे जितने भी ड्राई फ्रूट नट्स हैं वो आप अपनी चॉइस के हिसाब से कम या ज़्यादा डाल सकते हो और इसमें पिस्ता है, चिरौंजी है, वो भी आप ऐड कर सकते हो। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। और और ये जब रूम टेम्परेचर जितना गर्म हो तब इसको हम चार से पाँच घंटे के लिए फ्रीज़ में रख देंगे ताकि ये एकदम ठंडा हो जाए। चार पाँच घंटे के बाद आप देख सकते हो इसकी कंसिस्टेंसी बहुत बढ़िया बन गई है। तो अब हम इसमें फ्रूट्स डालेंगे। मैंने यहाँ पे वन फोर्थ कप चॉप्ड किए हुए केले लिए हैं, वन फोर्थ कप अनार, वन फोर्थ कप चॉप किए हुए चीकू, वन फोर्थ कप चॉप्ड किए हुए सेब, दो चम्मच जितने कटे हुए काले अंगूर और उतने ही हरे अंगूर। यहाँ पे फ्रूट की मात्राएँ है वो आप अपनी चॉइस के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हो और आपको जो फ्रूट पसंद हो वो उसमें ऐड भी कर सकते हो या फिर आप स्किप भी कर सकते हो। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दो तीन घंटे के लिए इसे ठंडा होने के लिए फ्रीज़ में रख देंगे। दो तीन घंटे बाद एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी के साथ बहुत ही स्वादिष्ट हमारा fruit custard तैयार है। इसको हम ड्राई फ्रूट नट्स के साथ गार्निश करके सर्व कर सकते हैं। इस fruit custard को आप अगर घर पे मेहमान आते हैं तो डेजर्ट के रूप में साइड डिश में बना के सर्व कर सकते हो। ये स्वाद में बहुत बढ़िया बनता है और इस तरह से अगर आप fruit custard बनाओगे तो आपका fruit custard भी परफेक्ट ही बनेगा। तो इस तरह से fruit custard की रेसिपी आप भी घर पर ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो इसे लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ में नोटिफिकेशन बेल को ऑन कीजिएगा। Thank you.